लक्षमी पती विष्णो भगवान की जह है वेलकम बैक टू माई चैनल तो आईए जानते हैं परिवर्तनी एकादशी कब है परवर्तनी एकादशी का शुब महूरत और पूचाविती भाद्र पद के शुक्ल पक्ष की एकादशी को परवर्तनी एकादशी या जल जूलनी एकादशी कहा जाता है भगवान विष्णो देव शैनी एकादशी जी योग नित्रा में चले जाते हैं और भाद्र पद शुक्ल पक्ष की एकादशी के दिन वे अपनी शेष शैया पर करवट बदलते हैं परवर्तनी एकादशी 25 सितंबर सुबा 7 बचकर पचपन से शुरू होगी और 26 सितंबर सुबा 5 बचकर एक मिनट पर समाप्थ हो जाएगी तो परवर्तनी एकादशी 25 सितंबर 2030 में बनाई जाएगी तो चलिए भगतो जल्दी से पुजा विधी भी जान लेते हैं जल्दी सनान करना चाहिए भगवान विष्णु के वामन रूप को दही दूद शक्कर और शहर से सनान कराएं जिनके पास वामन रूप का नहीं है वो अपने लड़ू कपाल रादे कृष्णा इनको सनान कर रा सकते हैं और गंगा जल से भी सनान कराएं तुलसी जल भी इनको अर्पित करें घी का दीपक जलाएं और चंदन तिलक लगाएं भगवान को वामन भगवान की कथा पड़ें आर्टी भी गाएं और भोग लगाएं भोग में तुलसी दल जरूर चड़ाएं किर्टन करें भगवान विश्णो के मन ओम नमो भगवते वासु देवाएं नमाहा का जाप करें संभव हो तो वरत भी रखें और इस मंत्र का जाप तुलसी की माला से करें विश्णो भगवान मालक्षमी की पूजा करें इस परिवर्तिनी एकादशी के वरत से धन और सुक्की प्राप्ती होती है भगतो और साथ ही परलोक में भी इस एकादशी के पुन्य से उत्तम स्थान मिलता है तो चलिए ये मेरी वीडियो यहीं तक थी